सो दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं Samsung Galaxy M thirty S smartphone के बारे में। फ्यूचर में ऐसे कौन से जो बड़े अपडेट्स हैं जो कि देखने को मिल सकता है आपको इसी Samsung Galaxy M thirty S smartphone के अंदर। और मेरे पास भी काफ़ी कमेंट्स आ रहे थे कि Sahej sain तुम ये बताओ कि जो Samsung Galaxy M thirty S smartphone है इसको One UI two point five का जो ऑफिशियल अपडेट है वो देखने को मिलने वाला है कि नहीं, और मिलेगा तो कौन सी डेट को मिलने वाला है, कौन से मंथ को मिलने वाला है, इसकी रिलीज डेट के बारे में बताओ। और One UI three point zero का जो मैसिव अपडेट आने वाला है इसी स्मार्टफोन में, तो वो इस स्मार्टफोन में मिलेगा तो कौन सी डेट को मिलने वाला है, इसकी भी रिलीज़ डेट के बारे में बताओ। सो दोस्तों, आज की वीडियो में हम इसके बारे में बात करेंगे और बात करेंगे इसकी रिलीज़ डेट के बारे में। सो आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? मेरा नाम है लोकेश सेन और आप लोग देख रहे हैं Sahej sain यूट्यूब चैनल। अगर आप लोग चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन को भी ज़रूर से प्रेस कर लेना, क्योंकि आपको इसी तरीके की वीडियो इसी चैनल पर देखने को मिलती रहती है। सो आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि जब Samsung Galaxy M thirty S smartphone launch हुआ था, रिलीज हुआ था और आप लोगों ने जब भी इस स्मार्टफोन को ख़रीदा था तो इसमें आपको प्री इंस्टॉल्ड एंड्रॉयड नाइन पाई का जो अपडेट है वो आपको इसमें प्री इंस्टॉल देखने को मिला था, वो One U I one point five के साथ में। और Samsung की ओर से One U I two point five की जो ऑफिशियल लिस्ट है वो भी यहाँ पे रिलीज हो चुकी है कि Samsung के ऐसे कौन से डिवाइस है जिनको कि One U I two point five का जो ऑफिशियल अपडेट है वो मिलने वाला है। सो यहाँ पे एक जो बैड न्यूज़ है जो कि सामने निकल के आती है Samsung Galaxy M thirty S smartphone के यूजर्स के लिए, क्योंकि One U I two point five का जो ऑफिशियल अपडेट है वो इस स्मार्टफोन में नहीं देखने को मिलने वाला है। सो Samsung की यहाँ से ये क्लियर हो गया है कि One U I two point five का जो ऑफिशियल अपडेट है वो आपको Samsung Galaxy M thirty S smartphone में नहीं मिलेगा। और अगर हम बात करें इसके फीचर्स के बारे में, अगर आप लोगों को One U I two point five के फीचर्स के बारे में जानना है सो आप लोग ऊपर आई बटन में प्रेस करके मेरी वो वीडियो देख सकते हो। उस वीडियो में मैंने आपको बता रखा है One U I two point five के कुछ अमेजिंग फीचर्स के बारे में। और अगर हम बात करेंगे One U I three point zero की, तो इसकी ओर से Samsung की ओर से कोई ऑफिशियल लिस्ट है वो यहाँ पे रिलीज नहीं हुई है कि कौन कौन से Samsung की डिवाइस है जिनको कि One U I three point zero का जो ऑफिशियल अपडेट है वो मिलने वाला है। लेकिन मैं आपको बता देता हूँ, मैंने जैसा कि आप लोगों को वीडियो के स्टार्टिंग में बताया था, One U I three point zero का जो ऑफिशियल अपडेट है वो इस स्मार्टफोन में श्योरली देखने को मिलने वाला है। क्यों मिलने वाला है इसका भी मैं आपको बता देता हूँ कि ये जब फ़ोन रिलीज़ हुआ था तो इसमें आपको प्री इंस्टॉल्ड एंड्रॉयड नाइन का जो अपडेट है वो आपको इसमें प्री इंस्टॉल देखने को मिला था। और Samsung की एक पॉलिसी है कि Samsung के जितने भी जो स्मार्टफोन है Samsung उनको टू ईयर्स तक दो बड़े जो मेजर ओ एस अपडेट है वो यहाँ पे प्रोवाइड करा था अपने सभी स्मार्टफोन को। तो एंड्रॉयड नाइन पाई के साथ में ये फ़ोन रिलीज हुआ था, एंड्रॉयड टेन पे ये करंटली रन कर रहा है। तो एंड्रॉयड इलेवन का जो ऑफिशियल अपडेट है वो वो आपको इसी स्मार्टफोन में श्योरली देखने को मिलने वाला है। और अगर हम बात करें इसके रिलीज डेट के बारे में तो वो मैं आपको वीडियो के एंड में बता दूंगा। उससे पहले मैं आपको बता दूं कि अगर आप लोगों को One U I three point zero के फीचर्स के बारे में नहीं पता है सो आप लोग ऊपर बटन प्रेस करके मेरी वो वीडियो देख सकते हो।
S20 सीरीज़ है उसके लिए जो One UI 3.0 का जो बीटा अपडेट है वो यहाँ पे रिलीज़ कर दिया गया है। तो उसके बेस पे मैंने आपको बहुत सारे अमेजिंग फीचर्स हैं जो कि बताए हैं इसी One UI 3.0 के अंदर, जो कि ये जो फीचर्स हैं आपको फ्यूचर में Samsung Galaxy M30s smartphone है इसके अंदर श्योरली देखने को मिलने वाले हैं। सो आप लोग पर ऊपर आई बटन प्रेस करिए, मेरी वो वाली वीडियो देख सकते हो। मैंने आपको सारे जितने भी फीचर्स हैं एक वीडियो में एक्सप्लेन किए हैं। और अगर हम बात करें One UI 3.0 की रिलीज़ डेट के बारे में, तो ये जो अपडेट है वो आपको सेकंड क्वार्टर 2021 के अंदर श्योरली देखने को मिलने वाला है। जो प्रोबेबिलिटी बनती है वो बनती है अप्रैल, मई, जून, ये जो थ्री मंथ है इसके अंदर जो प्रोबेबिलिटी देखने को मिलती है हमको वो आपको सबसे ज़्यादा देखने को मिल जाती है इन थ्री मंथ्स के अंदर। और Samsung के और जब ऑफिशियल अनाउंस हो जाएगा कि Samsung Galaxy M30s smartphone को इस मंथ में अपडेट मिलने वाला है, सो मैं आपको इसी चैनल पर वीडियो बना के इन्फॉर्म कर दूंगा। अगर आप लोगों ने अभी तक भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन को भी ज़रूर से प्रेस कर लेना, क्योंकि आपको इसी तरीके की वीडियो इसी चैनल पे देखने को मिलती रहती है। और अगर आप लोगों को ये इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी हो, वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना। कुछ आप लोगों को अभी भी कुछ डाउट है इस फोन से रिलेटेड तो नीचे कमेंट सेक्शन में मुझसे पूछ सकते हैं। पर्सनली अगर कुछ बात करनी हो फ़ोन से रिलेटेड तो आप लोगों को मेरे इंस्टाग्राम की आईडी पे मिल जाएगी, आप लोग वहाँ से पर्सनली फ़ोन से रिलेटेड बात कर सकते हैं। सो बस दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।